कोरोना के कहर के बीच एहमदाबाद पुलीस में पुलीस कर्मी को भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया जिसके बाद इस तरीके की मोबाइल सैनिटाइजर वेन जो है वो पुलीस कर्मी के लिए यहाँ पे शुरू की गई है आप देख सकते हैं यह एहमदाबाद पुलीस के ज रहना रहता है उसके बाद जब वो बहार आते हैंice 2017 हो जाते हैं कि यहां पेसे यहां प्रजुट एक जो पुलीस करमचारी है जो ऑन ड्यूटी है जिनके लिए ये बहुत एहम हो जाता है कि वो डिसिंफेक्टिव रहे क्योंकि लगातार 24 गंटे पुलीस हमारे लिए सडकों पर खड़ी हुई है लॉकडाउन के हालात है लॉकडाउन के हालात में जो एहमदाबाद के कालू पुलीस थाना है वहां पर पुलीस करमचारी जो है वो इंफेक्टिव पाया गया उसे कोरोना हो गया तो जिसकी वज़ा से अब इस तरीके की पुलीस वैन जो है उसे यहां पर शुरू की गई है और यह खास पुलीस करमचारियों के लिए रहेगी जो की लगातार 24 गंटे ड्यूटी करते रहते हैं यह वैन उनके लोकेशन पर जाएगी सभी पुलीस करमचारियों को डिसिंफेक्टिव करेगी और फिर दूसरे लोकेशन पर जाएगी इस तरीके की यह वैन जो है वो इनिशिटिव एहमदाबाद पुलीस ने लिया है अपने जो पुलीस करमचार भी है उनके लिए कामेरामन उज्वलोजा के साथ गोपी घांगर एहम्दाबाद कर दिए कर दोरी है उनके लिए लिए बाद से उनके लिए हैं—